हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त, मैं आपका गाइड Ronit चौरसिया। साथियों, एक नए वीडियो और एक नए ऑफिशियल अपडेट के साथ आपके सामने आ रहे हैं। जी हाँ साथियों, ये जो ऑफिशियल अपडेट मैं आपके लिए लेकर के आ रहा हूं ये UP APO एग्जामिनेशन से रिलेटेड है और इसमें आज हम बात करेंगे प्रैक्टिस सेट के बारे में। ये जो प्रैक्टिस सेट आपको प्रोवाइड किया जा रहा है साथियों, ये एकदम हूबहू UP APO के अकॉर्डेंस में ही प्रोवाइड किया जा रहा है। अगर आपका सपना है कि आप उत्तर प्रदेश में एपीओ अगर बनना चाहते हैं तो इस टाइप के प्रैक्टिस सेट को आप SOLVE करना स्टार्ट कर दें, जो कि लॉ सक्सेस और विधि भारती पब्लिकेशन के द्वारा इसको बनाया जाता है। अगर हम बात करते हैं कि ये किसके द्वारा ये बुक बनाई जाती है साथियों, तो मैं आपको यहां पे बता देना चाहता हूं कि लॉ सक्सेस और विधि भारती पब्लिकेशन के द्वारा इस बुक को बनाया जाता है। आप लॉ सक्सेस देख रहे हैं, साथ ही साथ अगर हम बात करते हैं यहाँ पे 25 नंबर आपको शो हो रहा होगा। अब आप कहेंगे कि ये 25 नंबर का मतलब क्या हो रहा है, तो साथियों मैं आपको यहाँ पे बता देना चाहता हूं 25 नंबर का मतलब है कि 25 प्रैक्टिस सेट आपको इस किताब के अंतर्गत प्रोवाइड किया जा रहा है, जो कि UP APO के अकॉर्डेंस में ही है। और सिर्फ और सिर्फ लॉ का ही नहीं, यहां पे जीके और लॉ दोनों बुक्स को, दोनों सेट्स को यहां पे आपको प्रोवाइड किया जा रहा है। कह रहा है करंट अफेयर्स उत्तर प्रदेश सहायक अभियोजन अधिकारी एपीओ परीक्षा के लिए बनाया गया है। इसमें सामान्य ज्ञान हमको देखने के लिए मिलेगा और साथ-साथ हमको विधि के क्वेश्चन मींस की लॉ के भी क्वेश्चन हमको देखने के लिए मिलेंगे। साथियों ये जो बुक आपको बनाया गया है ये हिंदी लैंग्वेज में बुक बनाया गया है। आप कहेंगे कि इंग्लिश लैंग्वेज में नहीं बनाया गया है, तो मैं कहूंगा कि इंग्लिश लैंग्वेज में बनाया गया है और उसका वीडियो मैंने ऑलरेडी बना करके अपने यूट्यूब चैनल पे डाल रखा है। अगर आपने उसको नहीं ऑब्जर्व किया तो आप उसको ऑब्जर्व कर सकते हैं। आगे देखिए साथियों, मैंने आपसे बताया भी था कि ये विधि भारती पब्लिकेशन और लॉ सक्सेस पब्लिकेशन के द्वारा इस बुक का निर्माण किया जाता है। अगर आपको लगता है कि ये बुक कहां पर मिलेगा तो साथियों आप फ्लिपकार्ट पे परचेस कर सकते हैं, अमेजॉन पे कर सकते हैं और साथ ही साथ Vidhi Bharati publication dot O R G पे भी जाकर के आप इस बुक को परचेस कर सकते हैं। रिव्यू मैं कराता हूं, परचेस करने के लिए आप वहां पे जा सकते हैं। अगर आप कहेंगे कि इस बुक की प्राइस क्या रखी गई है, तो तीन सौ पच्चीस रुपए इस किताब की प्राइस रखी गई है, जो कि आपके सामने दिख रहा है। ये मार्क्ड प्राइस है। अगर आप जाते हैं शॉप पे, अगर प्रयागराज में है या फिर किसी बड़े शहर में है जहां पे आप शॉप पे जाते हैं, तो वहां पे जो भी आपको डिस्काउंट होगा वो शॉप वाले देंगे। या फिर अगर आप इसको ऑनलाइन क्रॉस चेक करना चाहते हैं तो फ्लिपकार्ट, अमेजॉन एंड Vidhi Bharati publication dot O R G पे आप जाकर के चेक कर सकते हैं कि क्या इस समय इसका रेट चल रहा है, क्योंकि इन सभी बुकों पे डिस्काउंट भी आपको देखने के लिए मिलता है। अब आगे चलते हैं, अब इस प्रैक्टिस सेट को देखते हैं कि किस टाइप का प्रैक्टिस सेट आपके सामने यहां पे प्रोवाइड किया जा रहा है। तो आप यहां पर देखिए प्रैक्टिस सेट उत्तर प्रदेश सहायक अभियोजन अधिकारी एपीओ प्रारंभिक परीक्षा की हम बात करते हैं। जाहिर सी बात है एपीओ में हमारे पास भी तीन लेवल का एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाए जाते हैं। पहले प्री एग्जामिनेशन करवाए जाते हैं, फिर मेन एग्जामिनेशन करवाए जाते हैं, फिर उसके बाद से एक वाइवा वॉइस इंटरव्यू टाइप का होता है, उसके बाद ही आपको सिलेक्शन प्रोवाइड किया जा रहा है। तो इसी प्रकार से जो इनका प्रारंभिक परीक्षा होता है, प्रारंभिक परीक्षा को ध्यान में रखते हुए प्रैक्टिस सेट एक को देखिए, यहाँ पे सामान्य ज्ञान एवं विधि दोनों मटेरियल हमको देखने के लिए प्रैक्टिस सेट के अंतर्गत मिल रहा है। जैसे जब आप प्रैक्टिस सेट को दोस्तों SOLVE करते हैं तो आपको यह समझ में आता है कि हाँ किस लेवल का क्वेश्चन पूछा जा सकता है हमारे एपीओ के एग्जामिनेशन में, क्योंकि इस प्रैक्टिस सेट में आपको काफी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी आपको देखने के लिए मिलेंगे, जो कि आपके प्रीवियसली एग्जामिनेशन में क्वेश्चन बार-बार पूछे गए हैं, वो सारी चीजें आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेंगी। जैसे कह रहा है उज्जैन का प्राचीनतम नाम क्या था, इस टाइप के क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिलेंगे। अगर हम हिस्ट्री की बात करते हैं तो कह रहा है राजतरंगिणी की रचना कलहण ने किया था, किसके दरबार में किया था, तो आप देख सकते हैं कि हिस्ट्री से भी इस टाइप के क्वेश्चन पूछ रहा है। साइंस से अगर क्वेश्चन पूछ रहा है तो किस नेचर का साइंस से क्वेश्चन पूछ रहा है, अगर पॉलिटी से पूछ रहा है तो किस नेचर का पॉलिटी से पूछ रहा है, अगर इकोनॉमिक्स से पूछ रहा है तो कहाँ के इकोनॉमिक्स से क्वेश्चन पूछ रहा है। तो इन सभी चीजों को हमको क्या करना होता है, ध्यान देना पड़ता है। जब हम प्रैक्टिस सेट SOLVE करते हैं तो हमको एक हमारे गिवन टाइम पीरियड में ही हमको क्या करना होता है, उस प्रैक्टिस सेट को हमको SOLVE करना होता है। जिस प्रकार से हम एक एग्जामिनेशन मोड में बैठ करके अपने प्रैक्टिस सेट को SOLVE करेंगे तो हमारे लिए प्रैक्टिस सेट हमारा क्या हो जाएगा, एग्जाम हो जाएगा। और एग्जाम से पहले ये 25 प्रैक्टिस सेट आपको दिया जा रहा है, मींस कि परीक्षा देने से पहले 25 बार आप क्या देंगे, आप खुद का ही परीक्षा ले लेंगे। तो जाहिर सी बात है जब परीक्षा देने से पहले आप 25 बार आप खुद ही अपना परीक्षा दे लेंगे तो एग्जामिनेशन आपका बेस्ट एंड बेस्ट तो जाना ही जाना है। इसीलिए इस प्रैक्टिस सेट को आपके सामने विधि भारती पब्लिकेशन के द्वारा प्रोवाइड किया जा रहा है। अब हर एक प्रैक्टिस सेट को आप यहाँ पे ऑब्जर्व करते हुए चलेंगे। साथ ही साथ यहाँ पर देख लीजिए अभी प्रैक्टिस सेट नंबर जो चल रहा है साथियों, अभी हमारा प्रैक्टिस सेट नंबर वन ही चल रहा है। अभी मैं 25 नंबर तक प्रैक्टिस सेट आपको यहाँ पर शो करने वाला हूं, तो देखते रहिए आप प्रैक्टिस सेट नंबर एक ही चल रहा है और ये जो प्रैक्टिस नंबर वन चल रहा है, अब आपकी यहाँ पे मैं लास्ट तक लेकर के आऊंगा और दिखाऊंगा कि इससे यह पता चल जाता है कि आपके UP APO के एग्जामिनेशन में टोटल 150 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। कितने नंबर ऑफ क्वेश्चन पूछे जाते हैं साथियों? तो 150 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जिसमें आपका जीके भी होता है, साथ साथ इसके अंतर्गत क्या होता है, लॉ भी इसी के अंतर्गत होता है। तो दोनों मिलाकर के 150 क्वेश्चन आपसे यहाँ पे पूछे जाते हैं। ये आपके लिए एक इंपॉर्टेंट फैक्ट हो गया, क्योंकि आप लोगों ने 150 क्वेश्चंस को यहाँ पे ऑब्जर्व कर लिया। साथ ही साथ इसमें माइनस मार्किंग भी, निगेटिव मार्किंग भी होती है इस एग्जामिनेशन में। अब आ गए हम प्रैक्टिस नंबर, प्रैक्टिस सेट टू पे आ गए। तो आपके एग्जामिनेशन से पहले आप एक एग्जामिनेशन दे रहे हैं जो कि जिसको कि हम लोग प्रैक्टिस सेट का नाम टू दे रहे हैं। तो इसी प्रकार से आप क्या करेंगे, एक एक प्रैक्टिस दो दो दिन पे, तीन तीन दिन पे आप अपने एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू को ध्यान में रखते हुए आप इस प्रकार का अगर कोशिश करेंगे तो आप एक अच्छी प्रिपरेशन कर सकते हैं अन्य बच्चों के अपेक्षा। तो ये प्रैक्टिस नंबर सेकंड आप देख सकते हैं और प्रैक्टिस नंबर सेकंड में भी आप एनालिसिस कर सकते हैं कि, कि प्रैक्टिस वन में जो क्वेश्चन पूछा गया था क्या वो प्रैक्टिस टू में भी रिपीट हो रहा है कि नहीं रिपीट हो रहा है, क्या जो वन में पूछा गया था जिस नेचर का क्वेश्चन उसी नेचर का क्वेश्चन हमारे प्रैक्टिस नंबर टू में भी पूछा जा रहा है कि नहीं पूछा जा रहा है। साथ ही साथ आप प्रीवियस ईयर पेपर को भी एनालिसिस करेंगे कि हाँ 2018 में कौन सा पेपर हुआ था, किस तरह से क्वेश्चन पूछे गए थे, फिर 2015 में किस टाइप का UP APO के एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछे गए थे। तो जब आप इन सभी चीजों को इस फॉर्मेट में करेंगे तो आपके लिए क्या होगा साथियों, आपका एक प्रिपरेशन जो होगा बहुत ही बेहतर और बहुत ही मजबूत प्रिपरेशन आपका हो जाएगा। अब यहाँ पे आप प्रैक्टिस नंबर चार को देख लीजिए। जितना हो सकता है साथियों मैं प्रैक्टिस सेट को आपके सामने लेकर के आया हूं इस पीडीएफ के माध्यम से। बाकी आपको मैं यहाँ पे पच्चीस नंबर तक का प्रैक्टिस सेट यहाँ पे शो करने वाला हूं। ये प्रैक्टिस नंबर सिक्स आप यहां पर देख रहे हैं। साथ ही साथ अगर हम बात करते हैं नेक्स्ट प्रैक्टिस सेट की, तो साथियों यहां पे आपको प्रैक्टिस नंबर 25 भी देखने के लिए मिल रहा है। बीच का मैं प्रैक्टिस सेट को यहां पे नहीं रखा हूं, उसका रख, नहीं रखने का भी एक कारण था साथियों, इसलिए नहीं रखा हूं क्योंकि पीडीएफ हमारा बहुत ही ज्यादा बड़ा हो जाएगा। और अगर प्रैक्टिस सेट की हम बुक की बात करते हैं तो यही साथियों बुक है आपका प्रैक्टिस सेट का। इसी बुक के बारे में हम यहाँ पे चर्चा कर रहे हैं। ये पूरा का पूरा देख लीजिए, बुक एक स्ट्रक्चर्ड वे में आपके सामने बनाया गया है और ये हमारे अन्य महत्वपूर्ण और भी पब्लिकेशन के द्वारा निकाले जाने वाला किताब है। तो यही प्रैक्टिस सेट की हम बात कर रहे हैं जो कि UP APO के लिए खास करके आपके लिए बनाया गया है। अगर आपका सपना है, अगर आपको लगता है कि नहीं मुझे UP APO क्रैक करना है, साथ ही साथ सिर्फ और सिर्फ इस किताब में प्रैक्टिस सेट ही नहीं दिया है, इस किताब में आपको करंट अफेयर्स भी प्रोवाइड किया गया है, साथ ही साथ वन लाइनर फॉर्मेट में आपको दिया गया है। बस आप धैर्य बना करके बने रहें इस वीडियो में, अभी मैं आपको वो सारी चीज को भी दिखाता हूं। अब जैसे प्रैक्टिस सेट आपने वन SOLVE किया एकदम ईमानदारी के साथ, जैसे एग्जामिनेशन में आप बैठ के करते हैं उसी प्रकार से आपने बैठ करके SOLVE कर लिया, टिक मार लिया। फिर उसके बाद से आप क्या करेंगे, ईमानदारी के साथ एक एक आंसर शीट को आप क्या करेंगे, मिलाएंगे कि हाँ मैं कहां तक पहुंच पा रहा हूं, क्या मेरे से 120 क्वेश्चन बन रहे हैं, क्या मेरे से 100 क्वेश्चन बन रहे हैं, क्या मेरे से 50 क्वेश्चन बन रहे हैं, क्या 100 क्वेश्चन बन रहे हैं। पहले दिन आपसे 50 क्वेश्चन बनेगा, 70 क्वेश्चन बनेगा, लॉ के ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन आपके बनेंगे, जीके के कम क्वेश्चन बनेंगे, ये सभी को पता है। लेकिन जब आप 25वां नंबर का सेट SOLVE करेंगे उस दिन आप देखिएगा आपका जो लेवल होगा वो 120 या 130 या 135 क्वेश्चन तक आप क्या कर सकते हैं, SOLVE कर सकते हैं। इसीलिए इन सभी प्रैक्टिस सेट को आपके सामने प्रोवाइड किया जा रहा है। और किसी भी आप सीनियर से या किसी भी टॉपर से आप मिलेंगे तो उनका यह भी मानना है कि पहले तुम क्या करो, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को SOLVE करो, कुछ प्रैक्टिस सेट्स को SOLVE करो। पढ़ने के लिए तो आपने आईपीसी, सीआरपीसी और इंडियन एविडेंस एक्ट आप लोगों ने बहुत बार पढ़ा होगा। हमको लगता होगा कि एक एक व्यक्ति कम से कम 50-50 बार तो पढ़ ही लिया होगा अपने सेमेस्टर एग्जामिनेशन से लेकर के अपने इस प्रिपरेशन के मोड में। अगर हम बात करें 50 बार नहीं तो 30 बार 20 बार तो कम से कम पढ़ ही लिए होंगे। तो कम से कम एक टेंटेटिव आइडिया तो आपके पास लॉ की अच्छी समझ तो हो ही गई है। आपको फोकस्ड कहाँ करना है, पुलिस एक्ट पे और पुलिस रेगुलेशन पे, और थोड़ा सा जो आपको फोकस करना है 50 क्वेश्चन के लिए अपने जीएस पे फोकस्ड करना है। तो करंट अफेयर की हम बात करते हैं तो 2022 तक का आपका पूरा का पूरा करंट अफेयर इसी तरह से स्ट्रक्चर्ड वे में दिया हुआ है। अब ये देख लीजिए, वन लाइनर फॉर्मेट में आपको इस बुक के अंतर्गत इस टाइप का करंट अफेयर आपको प्रोवाइड किया गया है। तो इस बुक की बहुत ही अच्छी रेलेवेंसी है, बहुत ही अच्छी खासियत भी यहाँ पे आपके सामने शो कर रहा हूं। सिर्फ और सिर्फ आपको ऐसा नहीं है कि ये बुक आपको दे दिया गया है, 25 प्रैक्टिस सेट है, 25 प्रैक्टिस सेट के बाद ये बेकार है, नहीं, उसके बाद से ये मटेरियल आपको कम से कम 100 से 50 पेज के अंतर्गत ये पूरा का पूरा मटेरियल दिया जा रहा है। और इस मटेरियल से इसलिए दिया जा रहा है क्योंकि इस मटेरियल से आपके एग्जामिनेशन में डायरेक्ट UP APO में यहां से क्वेश्चन हिट किया जाता है, उसीलिए इस मटेरियल को यहां पे रखा गया है, वन लाइनर फॉर्मेट में रखा गया है। करंट अफेयर्स को लेकर के हम परेशान रहते हैं, जीके को लेकर के हम परेशान रहते हैं, लॉ को लेकर के कोई बंदा लॉ वाला परेशान नहीं रहता है, खास करके UP APO की अगर हम बात करते हैं, क्योंकि मेजरली हमारा तीन सब्जेक्ट ही उसमें होता है। चौथा जो हमारा होता है पुलिस एक्ट, पुलिस रेगुलेशन होता है। इसके बाद से सब चिल करते हैं, बाकी जो उनको टेंशन होता है उनके जीके के पॉइंट ऑफ व्यू को ही लेकर के टेंशन होता है। तो इन्हीं सभी चीजों को आप क्या कर सकते हैं, इस किताब से धूमधाम से आप अपने प्रिपरेशन को भी कर सकते हैं। प्रैक्टिस सेट भी देखेंगे, साथ-साथ इस टाइप के भी क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिल जाएंगे, जो आप इधर उधर भटक करके खोजते हैं कि कहां से मैं जीके का प्रिपरेशन करूं, कौन सा ऐसा जीके का क्वेश्चन पढ़ूं, कैसा किस नेचर का मैं पढ़ूं जो कि हमारे एपीओ एग्जामिनेशन को टारगेट करता है। तो साथियों यहां पे आपको एक टेंटेटिव आइडिया मिल जाएगा कि हाँ इस टाइप के क्वेश्चंस को आपको पढ़ने की आवश्यकता है और इसी टाइप के क्वेश्चन की डिमांड आपकी UP APO के एग्जामिनेशन में किया जाता है। तो हर एक चीज को यहां पे आप देख सकते हैं कि रखने का प्रयास किया गया है, जो इंटरनेशनल लॉ से भी है, चाहे किसी भी लॉ से रिलेटेड होगा, सभी लॉ के क्वेश्चंस को यहां पे रखने का काम किया गया है, सभी जीके के भी और करंट अफेयर्स के भी क्वेश्चंस को यहां पे रखने का काम किया गया है। कहा जाए तो ये प्रैक्टिस सेट और साथ ही साथ आपके लिए एक बुक का ही काम कर रहा है। इसमें जीके, जीएस, साथ ही साथ आपके कुछ लॉ के भी पोर्शंस को यहाँ पे इनकॉर्पोरेटेड किया गया है। तो साथियों ये था एक बेसिक इंफॉर्मेशन जो कि UP APO के प्रैक्टिस सेट के बुक के लिए मैं आप लोगों के लिए लेकर के आया हूं। फिर मिलूंगा एक नेक्स्ट वीडियो में एक नेक्स्ट अपडेट के साथ। साथियों अगर ये प्रैक्टिस सेट आपको बेहतर लग रहा है, अगर लग रहा है कि नहीं इससे करने से हमको और भी अच्छा तरीका मिलेगा, तो साथियों आप क्या कर सकते हैं, आप अपने फ्रेंड सर्कल में भी इस वीडियोस को शेयर कर सकते हैं। और अगर आपको और भी बेहतर लगे तो आप कमेंट सेक्शन ओपन होता है साथियों, आप कमेंट सेक्शन में आप कमेंट भी करके हमको बता सकते हैं और जो भी आपका कमेंट आता है हम कमेंट का होपफुली रिप्लाई भी करते हैं। फिर मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो में एक नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।